1915 में जब यह महिला अपनी बेहन के अंतिम संसकार में लेट पहुंची तो इसने वहाँ जाने के बाद अपनी फैमिली से डिमांड की कि वह अपनी बेहन की बोड़ी को अंतिम बार देखना चाहती है लेकिन उसकी फैमिली ने कहा कि एक बार कोफिन को बंद करने के बाद उसे दुबार उपन नहीं किया जाता इसमाहिला की जिद के बाद इसकी फैमिली कोफिन को उपन करने के लिए मान गई कोफिन उपन ओने के बाद वहाँ पे सभी लोग बिल्कुल हैरा रह गई जब इसने कोफिन ओपन किया तो इसकी बेहन निसकी और समाइल कर रही थी जिसके बाद वहाँ पे सबी लोग उसे देखते ही रह गए तो जिसमाहिला को कोफिन के अंदर बंद किया गया था उसका नाम ऐसी डनबर था ऐसी डनबर कोफिन से बाहर निकलने के बाद अपनी बेहन के गले लगती है और वो इसके बाद 47 साल और जिवित रहती है दोस्तो इसके बेहन के जिद ने इसे 47 साल की और जिन की दी अगर वो जिद ने करके कोफिन को खुलवाती नहीं तो साइद उसका उसी दिन अंतिम संस्कार हो जाता इसलिए कहते हैं दोस्तों जो भी होता है सिर्फ अच्छे के लिए होता है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूले